ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
नोटबंदी वो उनका जुमला साबित हुआ। जो देश नहीं बिकने दूंगा मैं, देश नहीं झुकने दूंगा, देश झुका भी है और देश बिका भी है, जनता ये भी जानती है। मेरा गांव छोटा सा गांव है दखोड़ी जमालपुर, जिस गांव से मैं आता हूं। लगभग 60 व्यक्ति इन 5 सालों में जेल जा चुके हैं, फर्जी मुकदमों में सुरेश राणा के द्वारा भिजवाए गए हैं। सीता का हरण हुआ तो उस जो वस्त्र थे रावण ने धारण किए थे वो एक योगी के वस्त्र थे।
CCA चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। अभी हम उत्तर प्रदेश की thanabhavan विधानसभा में हैं और हमारे साथ यहाँ के स्वतंत्र उम्मीदवार अ, sher singh rana जी हैं। शेर सिंह जी, बहुत बहुत आपका स्वागत ChalChitra Abhiyaan में।
वो तो आपका
शेर सिंह जी, अ, पहला सवाल तो यही कि आप समाजवादी पार्टी में रहे हैं पाँच सालों, कई सालों से, अ, क्यों आपने सोचा कि आप स्वतंत्र इस बार लड़ेंगे?
यहाँ 5 साल से कंटिन्यू विपक्ष की राजनीति अगर जो किसी ने जिंदा रखी है तो वो sher singh rana है। हमने वो सड़कों पर लड़ाई आम जनता के लिए लड़ी, दलित की, शोषित की, वंचित की, अल्पसंख्यक की, सभी की लड़ाई लड़ी हमने। और उस लड़ाई के लड़ने के बाद टिकट का हाईकमान के द्वारा हमें इंडिकेशन भी था कि आपका सिंबल होगा। सीट बंटवारे में राष्ट्रीय लोकदल के पास चली गई, कोई बात नहीं, जहां गठबंधन हो गठबंधन का प्रत्याशी लड़ता है, एक को अपनी आहुति देनी पड़ती है, दी जाती है। जैसे ही हम अपने घर आए वापसी में तो 5-6 दिन तक लगातार क्षेत्र के जनता का जमावड़ा हमारे घर पे जमा रहा। हम आपके साथ थे, आपको चुनाव लड़ना पड़ेगा। उसी जनता के सिंबल पर मैं चुनाव लड़ रहा हूँ। वो बड़ा निर्णय लेकर कंटिन्यू जिस व्यक्ति ने 22-24 साल पार्टी की सेवा की हो और आज निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए जनता ने मजबूर किया। जनता का चुनाव है, जनता जनार्दन है, उन्हीं को वोट देना है, उन्हीं को सपोर्ट देना है। जनता के ही नुमाइंदे खुद जाकर मेरा पर्चा खरीद कर लाए।
शेर सिंह जी, एक और सवाल कि कल आपके निवास पर, कल या एक आध दिन पहले आपके निवास पर आ, यहीं से ही गन्ना मंत्री, यहाँ के विधायक सुरेश राणा जी आपके घर आए थे आपसे बात करने के लिए। आ, अनुमान ये लगाया जा रहा है कि आपको बैठाने के लिए बोला, आपके बैठने के लिए बोला था कि आप चुनाव ना लड़े। क्या बातचीत हुई थी उनसे?
हाँ, बिल्कुल आए थे।
सुरेश राणा जी को ये था कि शायद ये समाजवादी से इनका टिकट कटा है, अब नाराज़ होंगे, जो ये गैदरिंग लग कंटिन्यू बढ़ रही है, हज़ार हज़ार पंद्रह सौ की गैदरिंग इनके वास पर जारी है और शायद तुम्हें लाभ मिल जाए इस बात का। वो इसलिए आए थे कि मुझे सपोर्ट करें, आप bjp ज्वाइन करें, जैसे कि मैंने नहीं कर सकता। मैंने हमेशा राजनीति की है, वो उस प्लेटफार्म की की है जो संप्रदाय का जहर नहीं घोलना समाज में, सेकुलर राजनीति की है। तो मेरा bjp में जाना असंभव था, मैंने मना किया, मैं नहीं कर सकता ये।
सुरेश राणा जी यहाँ से लड़ रहे हैं, आप दोनों rajput समाज से भी हैं। आपके लड़ने से कुछ लोगों का अनुमान ये है कि उनको काफ़ी नुकसान हो सकता है, लेकिन उसके साथ साथ एक तो ये सवाल है कि उसके साथ साथ उनका काम, खासकर कि यहाँ के विधायक और साथ में गन्ना मंत्री के तौर पर आप उनके काम को कैसे नापेंगे?
बिल्कुल, कोई भी क्षेत्रीय विधायक होगा वो क्षेत्र में काम करेगा, अपने काम किया है उन्होंने, ऐसा नहीं कि काम नहीं किया, लेकिन जो उनके कार्य हैं वो निराशाजनक ज़्यादा हैं, आशाजनक कम रहे। जैसे कि गन्ना मंत्री थे, गन्ना कैबिनेट मंत्री थे, जिस समय विपक्ष की राजनीति सुरेश राणा जी ने की, उस समय गन्ने का मूल्य साढ़े चार सौ रुपये क्विंटल मांगा करते थे। चौदह दिन बाद ब्याज सहित भुगतान मांगा करते थे। लेकिन जब उस कमरे की चाबी, उन ताले की चाबी उनके हाथ में आई, तो इन पाँच साल में गन्ना मात्र पच्चीस रुपये का रेट बढ़ाने का काम किया गन्ना मूल्य पर। पिछले साल का अभी किसानों का भुगतान नहीं हुआ है, जो किसानों ने गन्ना डाला था उनका भुगतान नहीं हुआ। पच्चीस रुपये बढ़ाना पाँच रुपये साल के, जिस एरिया के वे मालिक हो, जिस क्षेत्र ने उनको चुनकर विधानसभा में भेजा हो, और उसी उसी क्षेत्र का किसान, गन्ना किसान त्राहिमान हो, तो क्या उसको कहेंगे, उसे फेलियर कहेंगे। मैं तो उनको फेलियर मानता हूँ। जितना वर्क उन्होंने अपने इस दस साल के कार्यकाल में किया, पाँच साल विधान विधायक रहते हुए और पाँच साल कैबिनेट मंत्री रहते हुए, उसमें निराशाजनक ज़्यादा है, आशाजनक कम है।
आप किन मुद्दों पर चुनाव पर उतरेंगे और क्या उम्मीद है आपको इस चुनाव से?
मैंने जो राजनीति की है, यहाँ मैं पांचवी बार सदस्य जिला पंचायत निर्वाचित हुआ हूँ और तीन बार कंटिन्यू यहाँ से ब्लॉक प्रमुख रहा हूँ। क्षेत्र की जनता क्या चाहती है, क्या उनके मेन मुद्दे हैं, वे आज जातिगत राजनीति से ऊपर उठकर विकास की राजनीति चाहती है। उसी कारण उन्होंने मुझे प्रेरित किया कि आपको चुनाव लड़ना पड़ेगा। जो आपके द्वारा किया हुआ इस क्षेत्र में कार्य है किसी भी गांव में, उस उस गांव का कार्य अगर जो एक मंत्री का आप उठाएंगे और एक अपना उठाएंगे तो शायद उस मंत्री से कार्य आपका ऊपर होगा।
मेरा मेन उद्देश्य आपसी भाईचारा बनाए रखना। ये चुनाव जनता का चुनाव है, ना कि ये गठबंधन का चुनाव है या ना ही ये bjp का चुनाव है।
अंत में आपने कहा कि भाजपा एक सांप्रदायिक पार्टी है और आपने कहा धर्म की राजनीति करती है। खैर ऊपर से कई और स्टेटमेंट्स भी आई हैं कि यूपी का चुनाव 80 बनाम 20 होगा और यहाँ पर अभी अमित शाह भी ये बोला जा रहा है कैराना आएंगे। तो कितना आपको लगता है इस बार फिर से ये चुनाव हिंदू मुस्लिम या धार्मिक आधार पर अंत अंत में आते हो जाएगा?
कुछ जनता जाग चुकी है और भाजपा के इन नेताओं को जनता पहचान चुकी है किस खाल में कौन छिपा है। सीता का हरण हुआ तो उस जो वस्त्र थे रावण ने धारण किए थे वो एक योगी के वस्त्र थे, लेकिन उस योगी के वस्त्र में अंदर मानसिकता कौन थी, चरित्र कौन था। सीता माँ ने धोखा खाया तो रावण वध हुआ, लंका दहन हुआ। उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश के अंदर आज योगी जी राज कर रहे हैं। उस योगी वाने में अंदर कौन है, उनका वेश क्या है, उनके कैबिनेट मंत्री किस किस स्थिति में रहे हैं, कौन कौन कैबिनेट मंत्री रहे। जिस समय योगी जी ने शपथ ग्रहण किया था, शपथ ग्रहण से बाद में कहा था कि मेरा प्रत्येक मंत्री अपनी आय व्यय का ब्यौरा देगा मुझको। कोई मंत्री उनका आय व्यय का ब्यौरा नहीं दे पाया और आज उनकी संपत्ति क्या है, कल कहाँ थी। तो उसी प्रकार से जो अभी आपने अमित शाह जी का जिक्र किया, किस प्रकार पुलवामा अटैक हुआ, उस पुलवामा अटैक के किसने अंजाम दिया वो जनता जानती है। उस जांच का क्या हुआ, वो गाड़ी किसकी थी जिसमें आरडीएक्स थी। तो देश के जवानों को, देश के किसानों को शहीद करने वाली पार्टी को जनता वोट नहीं देगी। किस प्रकार किसानों की बर्बर हत्या की गई, किसानों पर गाड़ी चढ़ाई गई, किस प्रकार से तेरह महीने किसान बॉर्डर पर बैठे रहे, सात सौ से ऊपर किसान शहीद हुए। एक अल्फाज अगर जो गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री ने कि शोक संवेदना अगर जो व्यक्त की हो तो किसान कहाँ वोट करे। किसान के साथ तमाम जितने नागरिक हैं तमाम जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं किसान से जुड़े हुआ है। यहाँ का व्यापारी वर्ग किसान से जुड़ा हुआ है। किसान के पास कुछ नहीं होगा तो व्यापारी के पास कहाँ से होगा। नोटबंदी वो उनका जुमला साबित हुआ। जो देश नहीं बिकने दूंगा मैं, देश नहीं झुकने दूंगा, देश झुका भी है और देश बिका भी है, जनता ये भी जानती है। जो भारतीय जनता पार्टी का नारा था कि गाय माता और भारत माता के नाम पर भावनात्मक उन्होंने वोट लेने का काम किया। न उनके अंदर गौ माता का सम्मान है, न भारत माता का सम्मान है। आज उत्तर प्रदेश के अंदर गायें जंगलों में चल रही हैं, भारतीय जनता पार्टी के वोटर्स ही उनको बल्लम से खदेड़ रहे हैं, मार रहे हैं। जो गौ आसरा स्थल पर गायें हैं, जिस दिन से आज तक मैं आपके चैनल के माध्यम से यशस्वी मुख्यमंत्री को आगाह करना चाहता हूं कि जिस दिन से आपके गौ आसरा स्थल में जितनी गायें हैं उसका आंकड़ा यथा जहाँ का तहाँ है, लेकिन प्रत्येक दिन बीस बीस गायें यहाँ एक एक गौ आसरा स्थल पर मरती है। जेसीबी उनसे उनको दबाने का काम किया जाता है। कहाँ गाय माता का सम्मान रहा? रहा भारत माता के सम्मान की। हमारे द्वारा एक नेशनल ध्वज thanabhavan के अंदर लगाया गया था, झंडा फहराया गया। जिस दिन वो झंडा फहराया गया उसी रोज़ हमारे पास फ़ोन आता है कि आप ये झंडा मिस्टर एक उच्च अधिकारी का, कहते हैं कि आप गलत कर रहे हैं, तिरंगा नहीं फहराएंगे। मैंने कहा कि तिरंगा क्यों नहीं फहराएंगे? आज़ाद हिंदुस्तान में किसी को तिरंगा फहराने पर रोक नहीं है। हमने तिरंगा फहराया, जैसे ही तिरंगा फहराया तो मुकदमा हमारे ऊपर दर्ज हुआ, लाइसेंस हमारे निरस्त हुए, शस्त्र लाइसेंस थे जो। और भारत माता का सम्मान कितना उनकी नज़रों में है ये इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। वो सारी देन जो है वो सुरेश राणा जी की देन है।
मेरा आखिरी सवाल यह है कि सुरेश राणा जी की आप बात कर रहे हैं, उन इस केस की भी बात करी आपने, ये आपके ऊपर शायद कई केस पिछले पाँच सालों में उन्होंने किए हैं, क्या केसेस किए हैं और क्यों किए हैं उन्होंने?
देखो, सुरेश राणा की पृष्ठभूमि जहाँ जहाँ से इन्होंने अपनी राजनीति स्टार्ट की वो शायद अच्छी नहीं थी। उनका मानसिकता संतुलन जो है वो विपक्षियों के प्रति वो शायद अच्छा नहीं है। जिस क्षेत्र का विधायक होता है वो पूरे क्षेत्र का विधायक होता है, ना कि उन वोटरों का जिन वोटरों ने उसको चुना है।
जी जी।
उसी क्रम में सुरेश राणा ने मुकदमे दर्ज कराने का काम किया अपने सपोर्टरों के द्वारा, अपने वोटरों के द्वारा। जिन लोगों ने उनको वोट नहीं दिया उनको मुकदमे दर्ज कराए। मेरा गांव छोटा सा गांव है दोखोड़ी जमालपुर, जिस गांव से मैं आता हूं। लगभग साठ व्यक्ति इन पाँच सालों में जेल जा चुके हैं, फर्जी मुकदमों में सुरेश राणा के द्वारा भिजवाए गए हैं। जिन लोगों के फसल थी, जिन लोगों के खेत थे, उन्हीं उसकी फसल को जोत दिया गया।
और जोतने के बाद में उनकी पिटाई की गई किसानों की। पिटाई करने के बाद में उनको ही जेल भेज दिया गया पुलिस के द्वारा। पुलिस ने कहा कि आप मेडिकल कराएं और तहरीर दें। तहरीर देने के लिए जो विपक्ष आए तो उनको जेल भेज दिया। इस प्रकार की अच्छी राजनीति की है। और उन्हीं उनका जो अपना ग्रुप है राणा जी का, जो उनके नज़दीकी आदमी हैं, वे भी अपने आप में एक क्षेत्र में बहुत पकड़ बनाने वाले आदमी हैं, एक बाहुबली आदमी हैं। जितने हमारे क्षेत्र में गौ हत्याएं हुई, गौकशी हुई, शराब की तस्करी हुई, खनन माफिया हो चाहे भू माफिया हो, वो सारों का एक गैंग कैबिनेट मंत्री सुरेश राणा का गैंग है। और उस गैंग से सब पीड़ित होकर, उन बाहुबली से सब पीड़ित होकर सब समाज तब आपको सपोर्ट कर रहा है। यही रीजन है कि मेरा चुनाव लड़ना जरूरी था।
शेर सिंह जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। CCA के साथ जुड़े रहें, उत्तर प्रदेश की चुनावी खबरें आप तक लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।